तो जैसा कि आपको पता है कि हम step by step power pivot को सीख रहे हैं और ये हमारा episode number 11 है आज के इस episode में हमने देखना है कि अगर हमने per day या per month sales calculate करनी है तो वो हम किस तरह से करेंगे मेरे इस data के हिस्ताप से मेरा ये data month पे base करता है तो सबसे पहले में क्या करूँगा कि मैं अपने जो total number of months हैं उनको count करूँगा और जो मेरी total sales होएगी उसके उपर मैं divide कर दूँगा तो ये मेरी monthly sales का एक number मेरे पास आजएगा इसी तरह से अगर आपने day wise sales को calculate करना है तो आप अपनी unique dates को calculate करेंगे और उसको total sales पे divide कर देंगे तो आपके sales पर day आजएगी तो चले हमारे इस data के हिसाब से जो हमारी per month sales हम calculate कर सकते हैं उसको calculate करते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ प्यारों में लिख रहोंगे जी monthly average sales सबसे पहले मैंने अपने number of month unique number of month calculate करने हैं तो वह मैं कैसे करूँगा distinct count और sales के table के अंदर जो month उसका distinct count मुझे करके देता हूँ अगर मैं इसको यहाँ पर okay करता हूँ न तो यह मुझे बता रहा है कि मेरे पास total six month है यानि अगर मैं इसमें जाकर देखता हूँ तो मेरे पास total one two three four five six six month है अब मैं क्या करूँगा कि मैं जो मेरी total sale है मेरी total sale मै यहाँ पर यह bracket के अंदर जाके अगर लिखूँगा total sale तो यह मुझे मेरे जो tax measures है न वो दे देगा तो यह मेरी total sales है इसको मैंने divide किया है मेरे number of month के उपर अगर मैं इसको okay करता हूँ तो जो मेरी per month sale है वो 6726 है यानि कि अगर आपने अपने data के अंदर per month या per day sale calculate करनी है तो आप इस trick के जरिए इस method के जरिए उसको calculate करेंगे अगर मैं यहाँ पर calculator के उपर इसको calculate करता हूँ जो मेरी total sales है वो 40358 और divided by 6 तो मेरी per day sale यह 6726 है अगर आप पर पास जो भी कोई data होगा उस data के अंदर आप अपनी जो average monthly sale है या आपकी average per day sale जो है उसको आप calculate कर episode में हमने यही देखना था so thank you so much for your time and I will see you in the next episode of this series